Good evening dear learners, कैसे हैं सभी? आज एक क्लास स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा जो सेशन है, ये हमारा जो बैच है एलीट 3.0, इसका ORIENTATION सेशन है, ठीक है। आपको वैसे तो कुछ बातें हम लोग डिस्कस कर ही चुके हैं, ठीक है, वीडियो से आपको कुछ जानकारी प्रोग्राम को लेकर, क्या प्रोग्राम है, क्या सिलेबस है, ये जानकारी कुछ हो गई होगी, लेकिन फिर भी एक फॉर्मल डिस्कशन हो जाए। गुड इवनिंग बच्चों, सबको गुड इवनिंग। एक मन में रहता है कुछ जानने की इच्छा कई बार, ठीक है, तो ऐसा कुछ भी है अगर आपको कुछ भी कोर्स से रिलेटेड या आ, आपके डाउट्स कंफ्यूजन्स होंगे उनसे रिलेटेड अगर किसी को कुछ पूछना है, एनी काइंड ऑफ क्वेरी, कोई भी आपकी क्वेरी है तो आज आप पूछ सकते हैं, हम उसका ही डिस्कशन करेंगे। आगे क्लासेस कैसे कंटिन्यू होंगी, कैसे सिलेबस कवर होगा, किस तरीके से हमें और एक्स्ट्रा थोड़ा सा अपार्ट फ्रॉम द क्लासेस हमें और क्या एफर्ट्स करने होंगे, ठीक, ये सब आज हम इस क्लास में डिस्कस करेंगे। तो ORIENTATION सेशन है, फिर आगे उसके बाद में आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। गुड इवनिंग बच्चों, सबको गुड इवनिंग। तो any questions, any queries if you have got related to the program, related to the ELITE 3.0 course, ठीक है, तो आज आप डिस्कस कर लीजिए। मैं एक बार आपकी queries को मतलब समझाने के बाद में फिर कुछ पॉइंट्स आपके साथ शेयर करूंगा जिनका हमें ध्यान रखना है थ्रू आउट द कोर्स, तो ध्यान रखना ही रखना है और उसके बाद भी ध्यान रखना है। गुड इवनिंग बच्चे, सबको गुड इवनिंग। चलो एक क्वेश्चन है, मैं आप लोगों से पहले पूछ के फिर स्टार्ट करता हूं, ठीक है। आप में से कितने कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो इस समय एक्टिवली टीच करते हैं, मतलब एक्टिव टीचर्स कितने हैं? तो एक बार सभी लोग कमेंट करके बताएंगे, those of you who are actively engaged in teaching, जो अभी पढ़ाते हैं, स्कूल गोअर्स को पढ़ाते हैं, कॉम्पिटिटिव लर्नर्स को पढ़ाते हैं, स्पोकन इंग्लिश के लिए पढ़ाते हैं, मतलब whatever the purpose you teach English for, वो तो जो पढ़ाते हैं, ठीक है, वो एक बार कमेंट करें।
Such candidates who are actively engaged in teaching, ठीक है, आप में से जो भी ऐसे कैंडिडेट्स हैं वो कमेंट करें। अच्छा, एक छोटा सा मैं आपको और पॉइंट क्लियर कर देता हूँ कि क्लास में तो जब आपको मौका मिलता है तो आप अपने डाउट्स कंफ्यूजन्स पूछेंगे ही और हम उनका डिस्कशन भी करेंगे। क्लास के अलावा मतलब अगर मान लीजिए आप कुछ स्टडी कर रहे हैं, कुछ टीच कर रहे हैं, उस समय आपको कोई डाउट आ गया तो आपको ना मुझे कांटेक्ट करना है। You can contact me through WhatsApp on my personal number. अभी जो न्यू कैंडिडेट्स हैं, ठीक है, उनके पास जो नंबर होगा वो मेरा ऑफिस वाला नंबर है, ठीक है, वो कॉलिंग नंबर नहीं है, उसमें कॉल पिक नहीं होती कभी, केवल उसमें मैंने व्हाट्सएप एक्टिव कर रखा है, तो आप व्हाट्सएप के थ्रू मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन मेरा पर्सनल नंबर है, एलिट लर्नर्स के साथ मैं इसे शेयर करता हूँ, तो एलिट लर्नर्स हैं, दे कैन कॉन्टेक्ट मी, और I would say that they should contact me on my personal number, because जो कोचिंग वाला व्हाट्सएप नंबर है वो कई बार ऐसा होता है कि मैं दिन में एक बार या दो बार, और कई बार तो ऐसा होता है कि ऐसे टाइम भी आते हैं कि मैं दो दिनों बाद व्हाट्सएप उस पर चेक कर पाता हूँ, ठीक है, क्योंकि वो एक स्पेयर फ़ोन है मेरे पास, तो उसमें वो नंबर एक्टिवेट कर रखा है, तो जब कभी मुझे लगता है कि now I have got thirty minutes और समथिंग फ्री, तो फिर मैं उस पर व्हाट्सएप चैट्स देखता हूँ, बच्चों के जो भी रिप्लाई करने होते हैं वो करता हूँ। बट मेरा पर्सनल फ़ोन हमेशा मेरे पास रहता है, तो उस पर जो व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट्स होते हैं, व्हाट्सएप चैट्स होते हैं, उनको थोड़ा सा क्विक रिप्लाई किया जाता है, ठीक है। तो आपको ध्यान ये रखना है कि आगे से आप मुझे कांटेक्ट करेंगे व्हाट्सएप के थ्रू, ठीक है, तो मेरे पर्सनल नंबर पर ही करेंगे। पर्सनल नंबर आपके पास नहीं होगा, न्यू कैंडिडेट्स हैं उनके पास नहीं होगा, तो you can get it from Durrani sir, ठीक है, you can get it from Durrani sir, ठीक है। दुरानी सर का नंबर तो सबके पास ही है, double eight double eight seven eight double eight, ठीक है। तो दुरानी सर को आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे और वो आपके साथ मेरा नंबर, पर्सनल नंबर है, वो शेयर कर देंगे, तो फिर आप उस पर मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। कभी ऐसी कोई ज़रूरत आपको पड़ती है कि you need to talk to me, हम बातचीत, आपको लगता है कि थोड़ी बातचीत कर लेनी चाहिए, ऐसा कोई समस्या है, ऐसी कोई सिचुएशन है, तो एलिट लर्नर्स हैं तो उनको ये भी रहता है कि you can you just simply drop me a WhatsApp message, आप मुझे एक व्हाट्सएप मैसेज ड्रॉप कर दीजिए कि sir I want to have a chat with you और I want to talk to you something, ठीक है, then I will give you a time और I will call you, ठीक है, या तो मैं आपको कॉल कर लूँगा या फिर मैं आपको एक टाइम दे दूँगा कि you can call me this time, तो आप कॉल भी कर सकते हैं। तो ये सब पॉसिबल है, मेरा पर्सनल नंबर है उस पर, ठीक है। और वो तभी पॉसिबल है जब आपका नंबर मेरे फ़ोन में सेव हो। सेव है तो ठीक है, तो एंटरटेन हो जाता है, एलिट लर्नर्स के नंबर होते हैं वो मेरे फ़ोन में होते हैं सेव, ठीक है, तो आप ऐसे कर सकते हैं। तो ये जो पर्सनल व्हाट्सएप नंबर है आप दुरानी सर से ले लें, आगे से जो भी आपको करना है तो व्हाट्सएप नंबर के थ्रू ही, ठीक है, कांटेक्ट करना है। वैसे तो सारे एलिट लर्नर सेंसिबल होते हैं, they don't make a call, ठीक है, वो हमेशा they drop a WhatsApp message कि सर मुझे आपसे बात करनी है, किस समय बात कर लूँ, तो वो I give them time when I have time, ठीक है, तो मैं उनको टाइम दे देता हूँ, तो वो उस समय या तो वो कॉल कर लेते हैं या मैं कॉल कर लेता हूँ, है ना। तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपका नंबर भी मेरे पास हो, एलिट लर्नर्स के नंबर मेरे फ़ोन में होते हैं, ठीक। तो ऐसा ये बात भी ध्यान रखनी है। चलिए, अब मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि आप में से कितने लोग ऐसे हैं कि जो एक्टिव टीचर्स हैं, ठीक है, एस्पायरिंग टीचर्स नहीं है, टीचर्स इन मेकिंग नहीं है, वो टीच करते हैं। I have been running my coaching for a long okay, I have so many doubts sir, I have asked you so many questions on WhatsApp but didn't get answer, sorry sir. कोई बात नहीं, देखिए कुछ डाउट्स हमारे होते हैं ना, मैं आपको अभी इस पे अभी बात करता हूँ, एक मिनट बच्चे। I am a teacher and I teach for competitive English, very good. I am not working with this institute anymore, okay. I have been teaching for 3 months, ठीक है। I teach in an engineering college, okay. I been teaching since 2016, great, okay. चलिए, तो कुल मिला के, अच्छा आप भी पढ़ाते हैं। हम्म। अब देखिए, हमें ध्यान ये रखना है कि जो कैंडिडेट्स एक्टिव टीचर्स हैं, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि टीचर्स के लिए प्रोग्राम ही है। कुछ सिचुएशंस ऐसी होती हैं जो टीचर्स ही एक्सपीरियंस कर पाते हैं, तो उनको ही वो सिचुएशंस, वो कन्फ्यूजन्स फेस करने को मिलती हैं। तो अगर आप टीचिंग करते हैं तो आप उन सिचुएशंस को फेस करते होंगे, उन प्रॉब्लम्स को। अच्छा, कुछ ऐसे एस्पायरिंग टीचर्स हैं जो अभी नहीं पढ़ाते हैं। गुड इवनिंग बच्चे। अच्छा, आप भी एक्टिव टीचर हैं, वेरी गुड। आप महाराष्ट्र से हैं अगर मुझे सही से याद है, ठीक है।
हाँ, तो अभी क्या ध्यान रखना है कि जो एक्टिव टीचर्स नहीं हैं, एस्पायरिंग टीचर्स हैं जो आने वाले समय में इंग्लिश टीचिंग में मतलब जाना चाहते हैं, मतलब या फिर अपना कोचिंग खोलना चाहते हैं या किसी कोचिंग को ज्वाइन करना चाहते हैं, स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं, वो एक अलग बात है। तो ऐसे कैंडिडेट्स को मेरी एक एडवाइस है कि एज सुन एज पॉसिबल आप भी कुछ बच्चों को पढ़ाना शुरू कीजिए, ठीक है। अब जब आप प्रोफेशनली और एक फॉर्मल वे में टीचिंग स्टार्ट करेंगे तब कर लेना, लेकिन तब तक आप इतना कीजिए कि अपने आस पड़ोस में और घर परिवार के कुछ बच्चों को बिठाइए अपने साथ में। पड़ोस पड़ोस के बच्चे हो सकते हैं, उनसे फीस मिले ना मिले कोई बात नहीं है, ठीक है, लेकिन उनको पढ़ाना शुरू कीजिए। उनको घंटे दो घंटे टाइम देके अपना रोज का उनको इंग्लिश सिखाइए, इतना स्टार्ट कीजिए। फिर जब आप फॉर्म मतलब प्रोफेशनली टीचिंग स्टार्ट करेंगे तब कर लेना, लेकिन अभी इतना स्टार्ट करना है सबको। तो जो कैंडिडेट्स हमारे ऐसे हैं जो अभी नहीं पढ़ाते हैं उनको भी टीचिंग में एक्टिव होना है, ये ऐसा हमें करना है, ठीक है। एक रेफरेंस बुक है, हम आपके कोर्स में चलाना चाहते हैं, और ये बुक आपको दुरानी सर व्हाट्सएप मैसेज कर देंगे। मैं तो अभी मैं बताऊंगा अपनी कहानी बाद में आपको। तो एक रेफरेंस बुक आपके कोर्स में चलेगी, रेफरेंस बुक, ठीक है, for elite learners. Elite batch में एक रेफरेंस बुक आपकी, जैसे कि मैंने बताया भी था अनाउंसमेंट वीडियो में कि हम एक रेफरेंस बुक है उसको फॉलो करेंगे अपने कोर्स में। तो उस रेफरेंस बुक से कुछ सिलेबस है मैं आपको लाइव लेक्चर्स में पढ़ाऊंगा, जो कि जरूरत होगी समझाने की, बताने की, और बाकी कुछ ऐसा होगा जो आप अपने पढ़ के सीख सकते हैं और उसमें प्रैक्टिस करेंगे। जो डाउट्स कन्फ्यूजन आएंगे वो मेरे से पूछ लेंगे। रेफरेंस बुक का टाइटल जो है, कौन सी रेफरेंस बुक हम चला रहे हैं, वो आपको दुरानी सर व्हाट्सअप कर देंगे, ठीक है। तो दुरानी सर का नंबर सबने सेव कर ही रखा होगा, तो दुरानी सर आपको व्हाट्सअप कर देंगे, तो आप जान जाएंगे ये रेफरेंस बुक है। और आपके पास कुछ हफ्ते भर का टाइम होगा, तो उस हफ्ते भर में आपको वो बुक अवेल करवानी है। ऑफलाइन भी मिल जाती है, बड़े शहरों में तो मिल ही जाती है, छोटे शहरों में हो सकता है ना मिले, लेकिन आप अमेजन पे ढूंढेंगे, फ्लिपकार्ट पे ढूंढेंगे तो सब जगह मिल जाती है, ठीक। तो वो बुक सबको ही लेनी है। अभी आपको कुछ दिन का टाइम मिल जाएगा, तो उस बुक में वो आपको सबको बुक लेनी है, रेफरेंस बुक, ठीक है। तो Durrani sir will message you the title of the book. एक काम। दूसरा काम हमें करना है, prepare notes, detailed notes, detailed notes of the वीओडी लेक्चर्स, ठीक है। आपके कोर्स में कुछ लेक्चर्स जो हैं वो वीओडी हैं, मतलब ऑलरेडी रिकॉर्डेड हैं, ठीक है। तो उसमें क्या है कि जो आपको वीओडी लेक्चर्स मिले हैं, जो ऑलरेडी रिकॉर्डेड हैं आपके सिलेबस में, ठीक है, तो उनको आपको देखना है और उनके डिटेल्ड नोट्स बनाने हैं, as detailed as you can, उतने डिटेल्ड बताने जितने आप डिटेल्ड बना सकते हो। ये काम आपको करना है, आज से शुरू करना है। मुझे लगता है सबने शुरू कर दिया होगा, लेकिन कई बार ऑनलाइन लर्नर्स जो होते हैं, भले वो एलीट लर्नर्स हों, उनके ना नोट्स बनाने की आदत नहीं होती है। आपको अभी पढ़ना है तभी आप इस बैच में हैं, ऑब्वियस सी बात है कि सारे बच्चे इस बैच में वही हैं जिन्होंने एडमिशन ले लिया है, ठीक है। तो हमें आदत डालनी है मेहनत करने की। मेहनत से जब हम बचते हैं ना तो फिर हमारा उतना सुधार नहीं हो पाता, उतना इम्प्रूवमेंट नहीं हो पाता जितना होना चाहिए। तो मेहनत की आदत हमें सबको डालनी है, सबको हैंड रिटन नोट्स बनाने ही हैं, बनाने ही होंगे। आपसे WhatsApp पे आपके नोट्स मंगवाए जाएँगे तो आपको भेजना भी है कि भाई ये मैंने नोट्स देखो बनाए इस लेक्चर के। ऐसा ना हो कि हम आपसे मंगवाएँ कि भाई ये जो वीओडी लेक्चर है इसका नोट्स आप हमें भेजिए WhatsApp पर और आप हमें ना भेज पाएँ, तो आपको समस्या होगी। तो ये सबको ध्यान रखना है कि you have to prepare detailed notes of all the VOD lectures available in the fundamental section. वैसे तो आपको वीओडी लेक्चर्स कुछ एक्स्ट्रा भी मिले हुए हैं, लेकिन जो बेसिक्स के वीओडी लेक्चर्स हैं, बेसिक्स ऑफ English के जो वीओडी लेक्चर्स हैं, उनके आपको डिटेल्ड नोट्स बनाने ही बनाने, और हर एक लेक्चर के बनाने, लेक्चर वाइज बनाना है, उसमें लिखना है बेसिक्स ऑफ English लेक्चर 1, उसके नोट्स बनाने, 5 पेज में बने, 8 पेज में बने, 10 पेज में बने। आप अच्छे से नोट्स बनाएँगे तो एक लेक्चर के नोट्स आपको 6 तो मिनिमम, नहीं तो आपको 8-10 पेज में बनेंगे, डिटेल्ड बनाएँगे तो। जिस तरीके से मैंने उसमें पढ़ाया है तो बहुत कंटेंट है, कम टाइम में बहुत कंटेंट होता है, तो आपको उसके डिटेल नोट्स बनाने और वो नोट्स आपसे WhatsApp पे मंगवाए जाएँगे कि भाई आप अपने नोट्स की फोटो भेजिए या पीडीएफ बना के भेजिए, ठीक है। तो आपको भेजना भी पड़ेगा, जिस लेक्चर का बताया जाएगा उस लेक्चर का ही भेजना पड़ेगा। तो हमें बड़े डिसिप्लिन्ड वे में और मेहनत के साथ में पढ़ना है, और नोट्स चाहिए हैंड रिटन। आपके पास लैपटॉप है नहीं है, आपको टाइपिंग आती है नहीं आती, उससे कोई समस्या नहीं आती है या नहीं आती है, आपको जिन लेक्चर्स के हैंड रिटन नोट्स कहे जाएँगे उनके हैंड रिटन ही बनाने, ठीक है। तो आपको हैंड रिटन नोट्स बनाने हैं, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ बेसिक्स ऑफ English जो लेक्चर्स हैं उनके।
ठीक है, ये काम हमें सबको करना है, बेसिक्स ऑफ इसके बनाने। और वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एक पॉइंट जो मैंने अभी आपको बताया था, स्टार्ट टीचिंग। आप अगर अभी पढ़ाते हैं, जैसे आप में से कुछ कैंडिडेट्स ने बनाया कि आप में से कुछ लोग हैं जो कॉलेज में पढ़ाते हैं, किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट में पढ़ाते हैं, अपना कोचिंग चलाते हैं, ठीक है। जो नहीं अभी पढ़ाते हैं उनको पढ़ाना शुरू करना है। Start teaching as soon as possible, जितनी जल्दी संभव है उतनी जल्दी शुरू कर दीजिए। ठीक, तो ये तीन काम आपको करने करने हैं। अब जब आप नोट्स बना रहे होंगे, ठीक है, डिटेल्ड नोट्स बनाएँगे आप बेसिक्स ऑफ बीओडी के, तो आपको ना कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स मिलेंगे, कुछ ऐसे क्वेश्चंस मिलेंगे, कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स मिलेंगे जो आपको कंफ्यूज करेंगे, जिनसे रिलेटेड आपके दिमाग में डाउट्स आएँगे कि भाई ये सर जी ने बात बताई तो क्यों बता दी, ठीक है, क्या ऐसे नहीं हो सकता, क्या वैसे नहीं हो सकता, क्या अगर ये कर दें तो भी ये बात सही रहेगी, क्या वो कर दें तो भी ये बात सही रहेगी। तो इस तरीके ना आपके दिमाग में आएँगे, डाउट्स आएँगे, कंफ्यूजन्स क्रिएट होंगी। तो नोट डाउन, नोट डाउन या नोट डाउन छोड़ो, शेयर करो, share the doubts and confusion, ठीक है, कंफ्यूजन्स विद मी। मेरे साथ में अपने जो डाउट्स आपके कंफ्यूजन्स हैं वो अपने शेयर करें। व्हाट्सएप के थ्रू करना है, मेरा पर्सनल व्हाट्सएप नंबर है, उसके थ्रू आपको करना है। ये इतने काम आपको करने हैं, ठीक। अब जो मैंने आपको बताया है करने के लिए बड़ी बेसिक चीज है, इसके बगैर तो सीखना संभव भी नहीं होता, पॉसिबल भी नहीं होता, तो सीखने का तरीका भी यही है। तो अगर आपको इनसे रिलेटेड कुछ कहना, पूछना, बोलना, बताना है तो अभी एक मिनट का समय अपना पूछ बता लीजिए, किसी को कुछ भी, ठीक है। अब एक छोटी सी बात कि आ, आपके लाइव लेक्चर, जो नेक्स्ट लाइव लेक्चर होगा वो अब होली के बाद शुरू होगा। आ, मेरे होली वेकेशन थोड़े जल्दी स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है, कुछ है ऐसा। तो आपका जो लाइव लेक्चर्स हैं वो पोस्ट होली, मतलब होली के बाद में शुरू होंगे। इस बीच में मैं लाइव लेक्चर्स के लिए अवेलेबल नहीं रहूँगा, लेकिन मैं व्हाट्सएप पर आपके लिए अवेलेबल रहूँगा।
I shall be available on WhatsApp. ठीक है, मैं अपने पर्सनल नंबर का जो व्हाट्सअप है उस पर हमेशा अवेलेबल रहूँगा, होली के दौरान भी अवेलेबल रहूँगा। तो अगर आपके कोई डाउट्स कंफ्यूजन्स ऐसे होंगे तो व्हाट्सएप पर रिप्लाई करने वाले तो मैं व्हाट्सएप पे आपके रिप्लाई कर दूँगा। लाइव क्लासेस जो हैं वो आपकी पोस्ट होली मतलब शुरू होंगी, होली के बाद में शुरू होंगी। ठीक है, कल से ही छुट्टियाँ हैं। मुखर्जी नगर ऑफलाइन क्लासेस की तो क्लास कल लास्ट थी, आज से उनकी छुट्टियाँ स्टार्ट हो गई, आपकी कल से स्टार्ट हो जाएँगी। ठीक है, तो होली के बाद में हम क्लास स्टार्ट कर देंगे। तब तक आपको इतने काम अपने आप करने। फिर से एक बार मैं याद दिला देता हूँ, एक आपको रेफरेंस बुक का टाइटल दुरानी सर शेयर करेंगे, आपको वो रेफरेंस बुक जो है वो खरीदनी है, ऑनलाइन मिल जाएगी, फ्लिपकार्ट पे भी अवेलेबल है, अमेजॉन पे भी अवेलेबल है, मार्केट में हो सकता है आपके आसपास में ना अवेलेबल हो क्योंकि वो बुक सब जगह नहीं मिलती। ठीक है, जो कैंडिडेट्स अभी नहीं पढ़ाते हैं फॉर्मली या प्रोफेशनली कहीं पर, उनको भी टीचिंग स्टार्ट करनी है। You find some students और kids in your neighbourhood and you start teaching them, आप उनको पढ़ाना शुरू कीजिए। मतलब मैं ये चाहता हूं कि इस बैच में हर एक कैंडिडेट जो है, each enrollee should be teaching, हर कोई पढ़ा रहा हो, ऐसी कंडीशन में हो, तब आपको इस बैच का मैक्सिमम बेनिफिट मिलेगा। ठीक, जो आपको वीओडी लेक्चर्स मिले हैं बेसिक्स ऑफ इंग्लिश के, उनके आपको डिटेल्ड नोट्स बनाने हैं लेक्चर वाइज, हर एक लेक्चर के अलग-अलग नोट्स बनाने हैं। इस तरीके से बनाने की वो नोट्स आपसे मंगाए जाएँगे कि इस लेक्चर के नोट्स हमें व्हाट्सएप पे भेजिए, तो आपको भेजने भी पड़ेंगे। जो भी नोट्स बनाते समय आपके डाउट्स आएँगे, आपकी क्वेरीज आएँगी, आपको कन्फ्यूजन्स आएँगे, ठीक है, उनको अपना नोट डाउन कर लेना है, लिख लेना है और मेरे साथ मेरे पर्सनल व्हाट्सएप नंबर पे शेयर करने हैं। मैं व्हाट्सएप नंबर पे हमेशा अवेलेबल रहूँगा। जो आपके क्वेरीज और क्वेश्चंस व्हाट्सएप पे रिप्लाई करने वाले होंगे उनको वहीं पे मैं कर दूँगा, बाकी जो है उनको लाइव लेक्चर्स में हम कवर करेंगे। ठीक, तो ये आपका इस तरीके का शेड्यूल है। ये बातें मुझे आज आपके साथ में शेयर करनी थी, डिस्कस करनी थी, जो मैं कर चुका। आपको अगर अभी कुछ पूछना है, बोलना है, बताना है, कहना है, तो हम अभी कुछ समय और साथ में रहेंगे। आप अपनी बातें हमसे कह सकते हैं, पूछ सकते हैं, बता सकते हैं। ठीक है। I have a problem regarding preposition topic, especially I don't get any logic in appropriate preposition. How will you cover this topic? And I have so many doubts, but sometimes I think it might be busy that you might be busy. That's why I don't send these doubts. Okay. There are two things. तो ये आपके साथी हैं, आ, और ये बांग्लादेश से हैं। <laughs> ये आपके साथी हैं, ये आप बांग्लादेश से हैं, एनरोल्ड इस बैच में आपके साथ में पढ़ते हैं। तो इन्होंने दो डाउट पूछे हैं, मैंने पढ़ा है मैसेज इनका तो आप लोग समझ भी गए होंगे। एक तो इनका डाउट है कि भाई प्रेपोजिशन टॉपिक को कैसे डील करना है। तो हम एक काम करते हैं, आपके एलीट बैच को ना हम शुरुआती प्रेपोजिशन से कर देंगे। खुश? हाँ सभी खुश? चलो, तो हम फंडामेंटल्स जो हैं, बेसिक्स ऑफ English हैं, इनका रिवीजन करने के बाद में, इनकी प्रैक्टिस करने के बाद में आपका पहला टॉपिक स्टार्ट कर देंगे प्रेपोजिशन। ELITE 3.0 को हम स्टार्ट प्रेपोजिशन टॉपिक से कर देंगे। कंफर्म हो गया ये मेरी तरफ से। तो ये आपका एक तो चिंता खत्म हो गई। दूसरा है कि इनका कहना है कि इनके पास बहुत डाउट्स रहते हैं, और क्या लिखा है कि but I think you might be busy, that's why I don't send these doubts. तो देखिए, that's true, I am busy, ये बिल्कुल सच बात है कि मैं बिजी होता हूँ, ठीक है, और आजकल तो कुछ ज़्यादा ही बिजी हूँ, ठीक है, लेकिन आप अपने डाउट्स मुझे भेज दो। एलिट लर्नर्स होते हैं, उनका ये जो सेंसिबल बिहेवियर होता है ना, ये वास्तव में कई बार दिल जीत लेता है। कई बार बच्चे होते हैं, कंपटीशन वाले बच्चे होते हैं, थोड़ी उनमें ना नासमझी होती है, इमेच्योरिटी होती है। कॉल मिलाए बैठे, व्हाट्सअप कॉल करे बैठे, ठीक है, ऑफिस वाला नंबर वो अक्सर बजता रहता है, इसलिए मैं उसको साइड में ही डाल देता हूँ। मेरे पास दो फोन है, एक में ऑफिस वाला व्हाट्सअप नंबर है जो सारे बच्चों के पास होता है, एक मेरा पर्सनल नंबर है, और पर्सनल फ़ोन में अपना हमेशा पास में रखता हूँ, रखना ही होता है, और वो नंबर मैं दूर इसलिए डाल देता हूँ। इमेच्योर बच्चे होते हैं, दिन में फ़ोन करे, रात को फ़ोन करे, किसी भी टाइम फ़ोन करे, ठीक है, और एक मैसेज किया व्हाट्सअप और फिर उनको धीरज नहीं होता, उनको तुरंत उसका रिप्लाई चाहिए, उनको लगता है हमने जैसे क्वेश्चन पूछा सर जी वैसे आंसर बता दें, तो वो नहीं समझते कि सर जी घर पे बिजी हो सकते हैं, ऑफलाइन कोचिंग में बिजी हो सकते हैं, ऑनलाइन कोचिंग में बिजी हो सकते हैं, हो सकता है सर जी नोट्स बना रहे हो, हो सकता है सर जी कुछ रिवीजन कर रहे हो, वो नहीं सोचते, उनमें इतनी मेच्योरिटी नहीं होती। लेकिन एलिट लर्नर्स को मैंने देखा है कि समटाइम्स, जैसे अभी कुछ दिनों पहले मेरे घर पे कुछ काम चल रहा था तो मैं काफ़ी उसमें बिजी हो गया, ठीक है, तो तीन चार पाँच दिन निकल गए, मैं व्हाट्सअप चेक नहीं कर पाया। काम के आते थे वो देख लेता था एलिट लर्नर्स के, मैं व्हाट्सअप देखता था, रिप्लाई नहीं करता था। लेकिन मजाल है किसी बच्चे ने दोबारा कोई बात व्हाट्सअप पे लिखी हो, उसने अपना डाउट छोड़ दिया तो छोड़ दिया, उसको पता है कि सर जी जब देखेंगे तो रिप्लाई करेंगे जरूर। तो एलिट लर्नर्स इतना सेंसिबली बिहेव करते हैं तो मन जीत लेते हैं। तो मैं आपसे वही कह रहा हूँ, आपके डाउट्स हैं आप मुझे भेज दो। हाँ, ये ऐसा क्या करो, एक बार में एक या दो या तीन डाउट भेज दिए, ठीक है, अब फिर वेट करो, उनका रिप्लाई आ जाएगा तो आपने नेक्स्ट भेज देना। तो आप एक काम कीजिए, आप अपने डाउट्स जो भी होते हैं वो आप मेरे साथ व्हाट्सएप पे शेयर कर दीजिए, एक एक दो दो करके शेयर किया करो, जब उनका रिप्लाई आ जाए तो नेक्स्ट भेज दो। लेकिन ये मत सोचो कि मैं बिजी हूं तो इस चक्कर में आप मेरे से मत पूछो।
ठीक है, मैं बिजी हूँ, हर कोई बिजी होता है और रहना भी चाहिए हर एक को बिजी, जो बिजी नहीं है वो गड़बड़ करते हैं। तो बिजी होना तो बुरी बात नहीं है, बिजी मैं भी रहूँगा आप भी रहोगे, लेकिन ठीक है मेरी जिम्मेदारी भी है कि अगर आपके कोई डाउट्स आते हैं तो आप मेरे से ही पूछोगे कहाँ जाओगे, तो आप अपने डाउट्स मुझसे पूछा करो बिना कुछ सोचे कि सर जी बिजी होंगे या ये होगा वो होगा, वो छोड़ो, आप अपना डाउट्स पूछ के छोड़ दो, ठीक है। I will reply when I have time. तो डाउट सभी पूछा करो, ठीक है। इसीलिए आपको मैं पर्सनल WhatsApp नंबर देता हूँ अपना। ये किसी को नहीं सोचना है कि नहीं मैं डाउट नहीं पूछूँगा, सर जी बुरा मानेंगे या सर जी क्या सोचेंगे या सर जी कहीं बिजी ना हो मैं डिस्टर्ब कर दूँ, कुछ नहीं, मैं कोई डिस्टर्ब नहीं होता। मैं रिप्लाई तभी करूँगा जब मेरे पास टाइम होगा। ऐसा नहीं है कि आप मुझसे डाउट पूछोगे तो मैं तुरंत ही रिप्लाई कर दूँगा, मैं रिप्लाई तभी करूँगा जब मेरे पास टाइम होगा। तो इसमें तो बिजी होने वाली कोई बात है नहीं, उससे तो कोई फर्क पड़ता नहीं, ठीक है। तो आप अपने डाउट्स पूछा करो, जो डाउट आए जब आए अपना पूछ लो, ठीक है। मैं रिप्लाई तब करूँगा जब मुझे करना होगा, ठीक है। चलिए, हाँ, रेगुलर क्लासेस हो जाएँगे बच्चे, रेगुलर क्लासेस होली के बाद शुरू करेंगे, ठीक है। अब होली की छुट्टियाँ मेरे लिए थोड़ी जल्दी स्टार्ट हो रही हैं किन्हीं कारणों से, हर एक चीज़ बताई नहीं जा सकती, तो आपका रेगुलर क्लासेस पोस्ट होली शुरू हो जाएँगे, प्रॉमिस। चलिए, और किसी को कुछ पूछना है? I have confusion in tense, ठीक है, कंफ्यूजन है तभी तो आप इस बैच में हैं। आपको कंफ्यूजन नहीं होते तो आप क्यों इस बैच में पढ़ रहे होते? हाँ, तो ठीक है, कंफ्यूजन है कोई नहीं, सारे डील हो जाएँगे, सारे कंफ्यूजन डील होंगे, अच्छे से डील होंगे। I tell my students about you when they say they can't attend the class for some reason and I want to join an online course. बढ़िया, अच्छी बात, क्या ही कहना, ठीक है। और किसी को कुछ पूछना है, बताना है, कहना है तो देख लीजिए, काम की बातें मैंने आपको बता दी हैं। रेफरेंस बुक ले लीजिएगा जो दुरानी सर आपको टाइटल करेंगे, भेजेंगे जिसका टाइटल वो। मेरा पर्सनल नंबर आपके पास नहीं है, दुरानी सर से ले लीजिएगा, वो देंगे, उसको सेव करके रखिएगा। बेसिक्स ऑफ English के जो वीओडी लेक्चर्स हैं उनके लेक्चर वाइज डिटेल्ड नोट्स बनाइएगा, और नोट्स की पीडीएफ आप मेरे साथ WhatsApp पे शेयर कर देना। नोट्स बनाते समय जो डाउट्स कन्फ्यूजन्स आएँगे उनको लिख लीजिए और मुझे WhatsApp कीजिए। हाँ, कोई बात नहीं, आप लेट हो गए क्लास को ज्वाइन करने में, कोई बात नहीं, अभी आपके पास टाइम है, आप सारे वीओडी लेक्चर्स भी रिवाइज कर सकते हैं, अभी आपके पास बहुत टाइम है और आपको बुक का टाइम भी मिल जाएगा, वो आप रेफरेंस बुक भी मंगा सकते हैं। एक्चुअली होगा क्या, वो जो रेफरेंस बुक हम इस बार चला रहे हैं ना, वो इसलिए लगा रहे हैं साथ में क्योंकि रेफरेंस बुक में जो एक्सरसाइजेज है ना, वो आपको एज अ होमवर्क बीच बीच में मिलती रहेंगी कि रेफरेंस बुक में ये चैप्टर की ये वाली एक्सरसाइजेज आपको करनी है अटेम्प्ट, सभी लोग अटेम्प्ट करें और फिर हम उनका लाइव क्लास में डिस्कशन कर लेंगे। इसलिए हम रेफरेंस बुक भी क्लास में चला रहे हैं।
I got home now. अच्छा, आप लेट आते हैं, पढ़ा के आते हैं। अच्छा, साढ़े नौ हो गए आपको क्लास में आते आते, चलो कोई बात नहीं। सर उस दिन वाला कॉन्सेप्ट बता दीजिए, छोड़ के गए थे। लाइव क्लास में बताएंगे अगली, ठीक है। ऐ-, ऐसे बहुत कॉन्सेप्ट आएंगे बच्चे, वो तो दो तीन ही थे, ऐसे तो आपको हंड्रेड्स ऑफ कॉन्सेप्ट सीखने जानने समझने को मिलेंगे, ठीक है। तो ऐसे आपको हंड्रेड्स ऑफ कॉन्सेप्ट सीखने को मिलेंगे बढ़िया बढ़िया। वो जो छोड़ के गए थे उसको भी डिटेल में समझा देंगे, ठीक है, उसी से शुरुआत कर देंगे, ये ध्यान रखना है। एक छोटी सी बात मैं आप लोगों से और चाहूंगा, ठीक है, प्लीज कमेंट इन English. आप लाइव क्लास में कमेंट करते हैं, English में कमेंट कीजिए, English नहीं, मैं एम ए I N मत लिखिए, आई लिखिए। WhatsApp पर मेरे साथ में एलिट लर्नर्स अगर कम्युनिकेट करते हैं तो ओरल कम्युनिकेशन हो जाता है हिंदी में, चलो मैं बच्चों को अलाउ करता हूं, but written communication must be in English. Written communication elite learners के लिए कंपलसरी है English में करना। तो आप चाहे लाइव क्लास में कमेंट करें या आप WhatsApp पे मेरे साथ कम्युनिकेट करें, दुरानी सर के साथ देख लेना कैसे भी करना है, हिंदी English में उर्दू में जो करना है वो दुरानी सर के साथ आप कैसे भी कीजिए, ठीक है, WhatsApp पे कम्युनिकेट। बट मेरे साथ अगर आप कम्युनिकेट कर रहे हैं WhatsApp पे तो आपका मैसेज, आपकी क्वेरी, आपका क्वेश्चन English में ही होना चाहिए। ये कंपलसरी मैंने कर दिया 3.0 से, 3.0 से ये कंपलसरी हो गया, ये सबको ध्यान रखना है। Written communication must be in English. आप WhatsApp चैट में कोई मैसेज लिखते हो, आप लाइव चैट में कोई कमेंट डाउट लिखते हो, वो English में प्रॉपर होना चाहिए, English नहीं होना चाहिए, ये सबको ध्यान रखना। When I teach a topic, it becomes lengthy because I have a habit of teaching everything and students get bored. ये सिचुएशंस हम इनको डिस्कस करेंगे, इनके लिए हम लाइव क्लास रखेंगे। कई बार ऐसा होता है कि कुछ प्रैक्टिकल सिचुएशंस होती हैं क्लासरूम में टीचिंग से रिलेटेड, ठीक है, तो उनसे रिलेटेड हमें कन्फ्यूजन्स होती है, समस्याएं होती हैं, तो उनके लिए जो प्रैक्टिकल सिचुएशंस आपको प्रॉब्लम कॉज करती हैं, जैसे ये हैं आपके साथी, नाम मैं नहीं लेता कमेंट्स में बच्चों के, ठीक है, एलिट लर्नर्स के तो लेता ही नहीं हूँ। तो जैसे ये है, इनका अपना कहना है आपके साथी कि when I teach a topic it becomes lengthy, कि मैं जब क्लास में पढ़ा रहा होता हूँ तो ये लेंदी हो जाता है टॉपिक कोई भी, क्योंकि मैं हर एक चीज़ बता देना चाहता हूँ। अब ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखेंगे, आपके लिए हो सकता है ठीक हो, लेकिन बच्चों के लिहाज से प्रॉब्लम हो सकती है कि आप किन कैंडिडेट्स को पढ़ा रहे हैं। तो इस तरीके की जो आपकी प्रॉब्लम्स होती हैं, काउंसलिंग और गाइडेंस जिनको रिक्वायर्ड होती है, उनके लिए आपके साथ ना ऑनलाइन मीटिंग होगी।
गूगल मीट पर या जूम ऐप पर लाइव आपके साथ में मीटिंग्स होंगी ऑनलाइन, उनमें आप अपना डिस्कशन कीजिए, बोलकर पूछिए और मैं आपको आंसर कर दूंगा, ठीक है। तो ठीक है, मुझे लगता है काम की बातें हम लोगों ने कर ली हैं और अब हम लोग लाइव क्लास में मिलेंगे, ठीक है। तब तक आपको जो बताया गया आप ये काम करेंगे, ठीक है। और फिलहाल में अगर अभी आपको कुछ पूछना है, बोलना है, कहना है, बताना है, तो मैं I am always available on WhatsApp for elite learners. Elite learners के लिए मैं व्हाट्सअप पे हमेशा अवेलेबल हूँ। आप किसी भी समय अपना डाउट, क्वेरी, क्वेश्चन जो है मेरे साथ व्हाट्सअप पे शेयर कर सकते हैं, लेकिन मैं रिप्लाई अपनी मर्जी से करूँगा जब मेरे पास टाइम होगा, ठीक है। तो अभी के लिए बस इतना ही। खूब पढ़िए, खूब बढ़िए। Thank you, good night.